तो हरियाणा के नतीजे चौंकाने वाले जरूर रहे एग्जिट पोल्स को अगर देखेंगे, मगर अब तस्वीर लगभग साफ हो गई है। 48 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी आगे चल रही है, congress 37 सीटों पर। अगर विस्तार से आंकड़ों की बात करें तो 48 में से 41 सीटों पर बीजेपी जीत चुकी है, 7 सीटों पर आगे चल रही है। congress की बात करें तो 34 सीटों पर congress आगे, congress जीत चुकी है और 3 सीटों पर आगे चल रही है, तो कुल 37 सीटें हुई। लोकदल की बात करें तो 2 सीटें वो जीत चुकी है और इंडिपेंडेंट 3 सीटें जीत चुके हैं। तो ये है 90 सीटों का आंकड़ा, इसमें 80 के रिजल्ट डिक्लेयर हो चुके हैं और 10 पर अभी गणित चल रही है, गिनती चल रही है, वहां रिजल्ट आना बाकी है। मगर लगभग मोटा माटी मान लीजिए ये 48 बीजेपी और 37 congress, ये तस्वीर साफ हो गई है। भारतीय जनता पार्टी साफ तौर पर चुनाव जीत चुकी है और सरकार बनाने जा रही है हरियाणा में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्री नायब सैनी को फोन करके इसके लिए बधाई भी दी है। कहा जा रहा है कि शपथ ग्रहण समारोह 12 अक्टूबर को दशहरे के दिन हो सकता है और जाहिर सी बात है मुख्यमंत्री के चेहरे के तौर पर नायब सिंह सैनी इस चुनाव में थे तो उनको ही बनाया जाना चाहिए मुख्यमंत्री, ऐसा उम्मीद जताई जा रही है जानकारों की तरफ से और ऐसी ही स्थितियां बनती दिख भी रही हैं। भूपेंद्र सिंह Hudda ने हालांकि इस हार पर कहा है कि ये हार काफ़ी चौंकाने वाली है, हम कई जगह बहुत कम मार्जिन से चुनाव हारे। इलेक्शन कमीशन से शिकायत करने के बाद भी, इलेक्शन कमीशन के पास, चुनाव आयोग के पास जाने की भी बात भूपेंद्र सिंह Hudda ने बोली है। उन्होंने आरोप लगाया कि कई जगह हमको शिकायतें मिली हैं और हम ये शिकायतें इकट्ठा करके चुनाव आयोग के पास जाएंगे, शिकायत दर्ज कराएंगे कि कुछ गड़बड़ियां हुई हैं जिसकी वजह से उनको हार मिली है। congress का जो केंद्रीय नेतृत्व है उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जयराम रमेश आए, उन्होंने भी कहा कि हरियाणा के नतीजे जो हैं हमारे लिए चौंकाने वाले हैं, हम नतीजे स्वीकार नहीं कर सकते, ऐसा उन्होंने कहा है। यहाँ लोकतंत्र की हार हुई है, बीजेपी के तंत्र की जीत हुई है, इसकी चुनाव आयोग की शिकायत की जाएगी। तो congress पार्टी, चाहे वो हरियाणा यूनिट हो चाहे वो केंद्रीय यूनिट हो, दोनों ही चुनाव आयोग से शिकायत करने की बात कर रहे हैं। ईवीएम पर लगातार सवाल खड़े किए जा रहे हैं, मगर नतीजा जो आना था वो आ चुका है। सुबह congress कार्यालय में जश्न दिख रहा था, शाम आते आते आप देखिए कहीं ना कहीं बीजेपी कार्यालय में, चाहे वो हरियाणा की बात हो या केंद्रीय नेतृत्व की बात हो, केंद्रीय कार्यालय की बात हो, दोनों जगह जश्न का माहौल है। और इस बीच भूपेंद्र Hudda की जो मैं बात कह रहा था वो आपको सुना देता हूं, क्या बोले भूपेंद्र Hudda.
अब लोकतंत्र है ये और तंत्र एक अलग चीज होती है। तंत्र का कितना रोल है इसकी जांच करेंगे हम, क्योंकि बहुत सारी सीटें थोड़ी थोड़ी वोटों से आ रहे हैं, हम थोड़ी थोड़ी वोटों से आ रहे हैं और कई जगह से शिकायतें भी मिली हैं, कहीं बैटरी की शिकायत मिली है, कोई मिली है, और जिस प्रकार से लोडिंग हुई है, मतलब डिले वो हुई है, उसके हिसाब से भी है। लेकिन नहीं आओ वो हमारे जो है एआईसीसी वाले इलेक्शन कमीशन मिलेंगे, सारी बात कहेंगे, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं, आश्चर्यचकित हुई है।
तो एक तरफ congress पार्टी है जो कह रही है कि चुनाव आयोग जाएंगे, शिकायत करेंगे, हमें कई जगह शिकायत मिली है। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी है जो जश्न कर मना रही है और 12 अक्टूबर को ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी एक बार फिर से मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। और हरियाणा में जाहिर सी बात है बीजेपी ने इतिहास रच दिया है, तीसरी बार लगातार, ऐसा पहले पहला मौका है जब कोई पार्टी लगातार तीसरी बार हरियाणा में सरकार बनाने जा रही है। तो आखिर इसके पीछे क्या फैक्टर्स रहे, आगे का क्या रोड मैप रहेगा, इस पर बात करने के लिए हमारे पास हमारे साथ दो वरिष्ठ साथी जुड़ेंगे। राजेंद्र जादौन जी राजनीतिक विश्लेषक हैं, रमेश सिंह जी वरिष्ठ पत्रकार हैं और स्टूडियो से हमारे साथ हमारे वरिष्ठ साथी पंकज जी रहेंगे। पंकज जी, शुरुआत आपसे करते हैं। अब तो नतीजे लगभग क्लियर हो गए हैं, ये साफ हो गया है कि भाई बीजेपी हरियाणा में सरकार बनाने जा रही है। वहीं congress ये आरोप लगा रही है कि भाई गड़बड़ी हुई है, हम ये चुनाव के जो नतीजे हैं स्वीकार नहीं कर सकते, चुनाव आयोग जाएंगे। तो ये जो दावे हैं शिकायत के, गड़बड़ियों के, इनको कितना महत्व देंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि कई बार होता है आप अपने हार को स्वीकार नहीं कर पाते, पचा नहीं पाते। मैं इस बात को बिल्कुल दरकिनार नहीं करता कि जो रूलिंग पार्टी होती है उसके पक्ष में प्रशासन काम करता है कुछ हद तक। ये हार्ड फैक्ट्स है, कहीं भी चुनाव हो इस बात को इनकार नहीं किया जाता। जबकि ठीक है, काफ़ी टाइम से इलेक्शन कमीशन वहाँ एक्टिव होती है अपने तरीके से, वो डीएम हो, एसएसपी हो, इन सब का तबादला भी करती है।
हम्म
लेकिन इस सब के बावजूद भी जो रूलिंग एस्टैब्लिशमेंट होता है उसको फायदा तो कुछ होता है, इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता।
हम्म जी।
लेकिन मुझे एक बात बहुत साफ नजर आ रहा है कि जिस तरीके से congress हवा बना रही थी कि congress प्रचंड बहुमत से जीत रही है, तो congress को सबसे पहले यह ध्यान देना पड़ेगा कि congress की हार किस वजह से हुई, इस बात को ध्यान में रखना होगा।
हम्म हम्म जी। हम्म
देखिए, आज ही कुमारी शैलजा क्या बात कर रही हैं, इस बात को आप समझिए। इसका मतलब यह जरूर है कि congress एक डिवाइडेड हाउस थी, जिस दम पर कहा जा रहा था कि अगर जाट और दलित मिल जाएंगे तो ये तकरीबन सत्तर का आंकड़ा छू जाएगा या पार कर जाएगा, तो मुझे ऐसा नहीं दिखाई पड़ता कि जाट और दलित कॉम्बिनेशन यहां पर काम किया है।
हम्म हम्म
ये एक बात बहुत साफ-साफ दिखाई पड़ रहा है। दूसरे कई सारे फैक्टर्स हैं जो मुझे नजर आ रहा है। एक तो जाट वर्सेस नॉन जाट, ये बात ठीक है कि जाट लैंड में भी बीजेपी नौ सीटें जीत, जीती है, जहां पर उनका बाहुल्य है, वर्चस्व है।
हम्म जी।
लेकिन इस सब के बावजूद भी कई कई छोटी जातियां वो एक साथ इकट्ठा होती हैं और ये बीजेपी की रणनीति कोई इस चुनाव में रही है ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
2014 से लगातार ये रणनीति बीजेपी के लिए काम करती रही है।
हम्म।
दूसरी बड़ी बात यह है कि आप देखेंगे कि जीत के और क्या फैक्टर्स हैं।
हम्म।
तो बीजेपी ने 30 टिकट बदले और उसमें से 22 कैंडिडेट जीते।
जी।
तो 30 टिकट बदलने का मतलब है कि आपने एंटी इनकम्बेंसी को खत्म कर दिया। आपने छह महीने पहले चीफ मिनिस्टर को बदला तो एक एंटी इनकम्बेंसी वहां खत्म हुआ। फिर आपने उम्मीदवार बदल दिए तो एंटी इनकम्बेंसी खत्म करने में आप वहां भी कामयाब रहे।
जी।
एक बड़ा फैक्टर मुझे यह दिखाई पड़ता है। दूसरा फैक्टर मैंने आपको बताया ही कि सीएम को बदलना और सीएम ओबीसी से लाना।
हम्म।
आप समझिए, एक तरफ ओबीसी सीएम बनाते हैं, दूसरी तरफ आप ब्राह्मण स्टेट प्रेसिडेंट बनाते हैं।
जी।
तो ये जो जबरदस्त कॉकटेल आपने किया ओबीसी प्लस फॉरवर्ड कास्ट का, ये भी एक जबरदस्त तरीके से बीजेपी के पक्ष में जाता हुआ दिखाई पड़ता है। तीसरी सबसे बड़ी बात ये नजर आती है मुझे, जाट और गैर जाट का फॉर्मूला। तो ये तो मैं आपको बता रहा हूं कि ये 2014 से ही आ, काम करता हुआ दिखा है। और जहां तक सवाल है इस चुनाव में, तो एक चीज मुझे यह भी दिखाई पड़ रहा है कि जेजेपी का जनाधार घटा है, टूटा है और बीजेपी को साफ फायदा मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
हम्म।
तो ये सारे फैक्टर्स का इफेक्ट मुझे दिखाई पड़ रहा है कि जिस बीजेपी को तमाम राजनीतिक पंडित एग्जिट पोल राइट ऑफ कर रहे थे कि हरियाणा में बीजेपी की स्थिति बहुत खराब है, ऐसा बिल्कुल नहीं रहा। रिजल्ट आपके सामने है। अब आप साफ दिखाई पड़ रहा है कि बीजेपी बहुमत के साथ सरकार बनाने जा रही है और ये बात साफ दिखाई पड़ता है कि बीजेपी ने जो भी रणनीतियां अपनाई वो सक्सेसफुल रही।
हम्म। बिल्कुल सक्सेसफुल रही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। रमेश जी, आपसे समझना चाहूंगा, अब तो तस्वीर लगभग साफ हो गई है। एग्जिट पोल के दिन भी हम जुड़े थे, उस दिन ऐसा लग रहा था एग्जिट पोल देख कि शायद जो कयास लगाए जा रहे हैं उसमें congress कामयाब हो सकती है, मगर जब अब नतीजे सामने हैं, जो सुबह की तस्वीर थी और जो अब शाम की तस्वीर है, एकदम आप मानिए तख्ता पलट सा हो गया है।
सौरभ जी, अगर आपको पुरानी बात याद हो तो मैंने एक बात जरूर कही थी। मैंने कहा बीजेपी को कमजोर मत समझिए, बीजेपी ने अपने तरीके से चुनाव लड़ा है।
हम्म। जी। हम्म।
हाँ, ये जरूर है कि 10 साल का एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर जरूर है और उस चीज को बशर्ते कि congress उस एंटी इनकम्बेंसी के फैक्टर को, हवा को अपने उधर कैसे डाइवर्ट कर पाती है, ये एक बड़ा प्रश्न चिन्ह था।
हम्म। हम्म।
और शायद मुझे दो चीजें और भी लगी कि बीजेपी ने चुनाव बहुत अच्छे तरीके से लड़ा। बीजेपी के 4-5 जो वादे थे, वो वादे जरूर कामयाब कर गए। एक तो ये था कि उन्होंने कहा था कि जो जॉब सिक्योरिटी का मैटर है, वो मैटर यानी कि 1,20,000 कर्मचारी सीधे तौर पे जुड़ा है।
हम्म।
अगर आप 1,20,000 कर्मचारी को लेते हैं और मिनिमम मान के चलिए कि उसकी फैमिली में 4 लोग हैं, तो उसको भी ये तो भरोसा था ही कि भाई अगर इस, क्योंकि मुख्यमंत्री ने कहा था कि मैं मुख्यमंत्री पद की शपथ बाद में लूंगा और सबसे पहले मैं आपका जॉब सिक्योरिटी का लेटर आपके हाथ में दूंगा।
जी, बड़ी चर्चा है, लोग उसके लेकर ट्वीट भी करने लगे हैं, सोशल मीडिया पे चर्चा भी होने लगी कि क्या ये होगा।
तो जी, जी। अरे ये, ये भाई, ये सोशल मीडिया की ना एक बड़ी तगड़ी फौज है और जैसे ही उनको पता लगा कि आपके यहाँ ट्रेंड कर रहा है मामला, तो आप विश्वास मानिए सीपीएलओ और जॉब सिक्योरिटी एचकेआरएन हैशटैग बना करके पूरा ट्रेंड चलाते हैं वो लोग।
जी। हम्म,
तो वो उनको भी लगा कि इस सरकार ने वादा किया है और शुरुआत भी की है, तो क्यों ना इनके साथ जो एक विश्वास के रूप में देखा जाए। थोड़ा सा इसमें भूपेंद्र सिंह Hudda ने एक बयान दिया था बहुत पहले, बाद में उन्होंने खैर उसमें सुधार भी किया।
जी।
उन्होंने ये कहा था कि मैं एचकेआरएन को बंद कर दूंगा।
हम्म।
अब सबसे बड़ी बात है, आज के समय जब आप बेरोजगारी की बात करते हैं और जिस कोई भी छोटी संस्था ही लगा लीजिए, अगर वो जॉब दे रही है, चाहे सैलरी स्ट्रक्चर कम हो, लेकिन जॉब तो मिल रही है, एक रूटीन का एक सर्कल चल रहा है, मंथली कुछ ना कुछ आ रहा है, तो ये सब चीजें भी अपनी जगह मायने रखती हैं।
हम्म।
और दूसरा, मैं, मेरा ये मानना है कि congress को congress नहीं खाया।
हम्म।
जो कुमारी शैलजा थी, आप उनके तमाम बयान देखिए तो उन्होंने कोई congress के लिए बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं किया।
जी।
जितने जितनों की उनने
उनके बयान तो बयान, और साथ ही वो अगर देखें तो फील्ड पर प्रचार करने भी नहीं उतरी। ये भी एक बड़ा विषय जो चर्चा का विषय रहा और बीजेपी लगातार इसको पकड़े रही।
वो, वो तो था ही, वो तो था ही। आप ये देखिए, जो चित्रा सरवारा जो हारी हैं, उनकी टिकट किसने कटवाई?
जी। हम्म।
उनकी टिकट तो कुमारी शैलजा ने ही कटवाई।
जी।
तो ऐसे कई फैक्टर काम करते हैं कि जो ये इशारा कर रहे थे कि congress में जो कुछ भी हुआ वो कहीं ना कहीं निराशाजनक था।
हम्म।
और दूसरा, मैं एक सबसे बड़ी चीज मानता हूं कि इस नतीजों ने ये कह दिया कि हरियाणा की जो जाट हैं वो इस गलतफहमी में ना रहे कि चौधर उनके बगैर जो है हरियाणा में कोई और नहीं पा सकता।
जी।
आपने देखा होगा बिल्कुल सारा सिस्टम क्लीन स्वीप कर दिया उन्होंने। और कई इलाकों में जो भूपेंद्र Hudda का गढ़ माना जाता था, सोनीपत और अगल बगल, वहां पर वो किस कदर जो है एक नए रूप में उभरे हैं। और सबसे एक बात और मैं कहूंगा कि उनके प्रदेश अध्यक्ष चुनाव हार गए, तो जब आपका सेनापति चुनाव हार जाए तो और रण छोड़ दे, या मैं कहूँ तो रण में पराजय हो जाए, तो राजा के लिए बड़ी मुश्किलें भर जाती हैं। तो कुछ यही हुआ।
बिल्कुल।
और ओवरऑल अगर देखा जाए तो congress को बहुत ज्यादा चिंतन मंथन, ये जो आपसी लड़ाई झगड़े हैं इनको छोड़ करके आगामी चीजों की तैयारी करनी होगी। और जिन इलाकों में लोगों ने उनको वोट दी है, कम से कम आज के समय जो वोटर उनके साथ खड़ा है, उनके साथ उन वोटरों को संगठित करके आगे ले जाने की जरूरत है, तभी भविष्य में कुछ हो पाएगा, नहीं तो मुझे लगता है कि ये धीरे-धीरे खात्मे की ओर जाए।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, ये आपने बहुत बड़ी बात, मजबूत बात बोली और मुझे अच्छे से याद है कि जब हम एग्जिट पोल के दरमियान बात कर रहे थे तो आपने बात साफ तौर पर कही भी थी कि congress को एज जरूर है, मगर ये मान के चलिए कि बीजेपी भी कुछ ना कुछ खेल कर रही है, उसने भी चुनाव में वापसी की है और कुछ भी हो सकता है। उस दिन क्लियर नहीं बोल रहे थे, मुझे अच्छे से याद है।
ये, ये सौरभ जी, ये लड़ाई, ये लड़ाई दो लोगों के बीच में थी और तीसरे तो वोट काटने का काम कर रहे
हम्म। जी। अच्छा, ऐसा माना जा रहा था कि जो बाइपोलर चुनाव हो गया है और जो तीसरा और चौथे किरदार हैं, जेजेपी हो या इनेलो हो, वो उतना प्रभावी रूप से नहीं है, तो ऐसा माना जा रहा था कि कहीं ना कहीं बीजेपी का नुकसान होगा, मगर हुआ दूसरा। इस बाइपोलर कॉन्टेस्ट में फायदा बीजेपी का हुआ।
थे। एक बात समझिए, उत्तर प्रदेश में आजाद समाज पार्टी के वोट हैं, उस वोट को देखते हुए जननायक जनता पार्टी ने आजाद समाज पार्टी के नेता के साथ गठबंधन किया कि शायद उधर की, जिसको हम उत्तर प्रदेश की भाषा में बोलते हैं बयार, शायद उधर की बयार इधर बहे और कहीं ना कहीं ये भी झोंकों के साथ इनको भी बहुत कुछ मिल जाए।
हम्म। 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 जी। हम्म।
लेकिन हर स्टेट का एक अपना स्ट्रक्चर है, हर स्टेट का अपनी एक आइडियोलॉजी है, हर स्टेट का अपना एक सोचने का तरीका है।
हम्म।
ये चीजें बड़े नेताओं को समझनी पड़ेगी कि अब आप, आप ममता बनर्जी से गठबंधन कर लीजिए तो इसका मतलब ये थोड़े कि सारे मुस्लिम वोट आपके पास ट्रांसफर हो जाएंगे, ऐसा थोड़े होता है।
हम्म।
तो उनका एक अपने इलाके में प्रभाव है।
बिल्कुल, मैं एक बार एक, एक मिनट आपको टोकूंगा। अभी इस बीच अमित शाह के बयान आए हैं बीजेपी की प्रेजेंट जीत पर, उन्होंने हरियाणा की जनता को बधाई दी है, कहा है कि जनता ने congress की नकारात्मक राजनीति को नकारा है, देश का अपमान करने वालों को हरियाणा ने सबक सिखाया है, लगातार तीसरी बार अवसर देने के लिए जनता का आभार, जो भी आपकी अपेक्षाएं आकांक्षाएं हैं उनको पूरा किया जाएगा। इस तरह की बातें अमित शाह के द्वारा केंद्रीय गृह मंत्री जो हैं बीजेपी के बड़े नेता, उनकी तरफ से बयान आया है। साथ ही साथ खबर यह भी है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ देर में पहुंचेंगे पार्टी कार्यालय, जहां पर ऑलरेडी जश्न का माहौल है। हरियाणा में जिस तरीके से कामयाबी मिली है बीजेपी को, उसके बाद यहां जश्न चल रहा है। प्रधानमंत्री लोगों को संबोधित करेंगे, कार्यकर्ताओं को वहां संबोधित भी करेंगे। इसके अलावा जो हमने बात कही कि चुनाव आयोग के पास शिकायत करने की तैयारी congress पार्टी कर रही है, तो चुनाव आयोग का बयान भी आया है, उसने साफ तौर पर कहा है कि अभी तक उनके पास किसी भी प्रकार की कोई शिकायत नहीं आई है। शिकायत अगर आती है तो वो सख्त एक्शन लेंगे। तो अब congress कब शिकायत करती है, क्या शिकायत करती है, क्या दावे करती है, ये देखने वाला होगा। साथ ही उसके बाद चुनाव आयोग क्या फैसला करती है उन शिकायतों के आधार पर, ये भी देखने वाला होगा। इस पर नजर हमारी बनी रहेगी। पर मैं पंकज जी जब फील्ड में घूम रहा था हरियाणा में लोगों के पास, तो मुझे एक चीज बड़ा ही विजिबल दिख रही थी कि आप जब जाट वोटरों के बीच जाइए तो वहां पर सारी शिकायतें जो बीजेपी के खिलाफ चल रही थी वो बड़ी विजिबल होती थी, बड़ा उसको लेकर वो वोकल होते थे, चाहे वो किसान आंदोलन की बात हो, चाहे वो जो फैमिली आईडी की बात हो, प्रॉपर्टी आईडी की बात हो, भ्रष्टाचार की बात हो, नौकरी की बात हो, पहलवान वालों मुद्दा हो, मगर जैसे ही आप अदर कास्ट में जाते थे, चाहे वो सवर्ण हो, राजपूत ब्राह्मण हो, अन्य ओबीसी जातियां हो, रोड जाति हो, तो उनकी भी साफ तौर पर बीजेपी का सपोर्ट नजर आता था। तो कई बार तो मैं बड़ा कंफ्यूज हो जाता था कि वाकई मुद्दे हैं भी कि सब मुद्दे सिर्फ जो है कौन किसका सपोर्टर है इसके आधार पर तय हो रहे हैं। ये बड़ा कंफ्यूजन था।
सौरभ, एक बात बताऊं, पॉलिटिक्स में यह बड़ा इंटरेस्टिंग पहलू आपको नजर आएगा। आप किसी भी राज्य में घूमें तो आप ये पाएंगे कि कुछ जातियां बड़ी वोकल होती हैं, वो पावरफुल होती हैं, उनका हर जगह प्रतिष्ठान में लोग होते हैं और वो सालों से उस राज्य में या तो एस्टैब्लिशमेंट में रही हैं या नौकरियों में ज्यादा रही हैं या ज्यादा प्रॉस्पेरस हैं, मतलब अमीर हैं।
हम्म हम्म जी। जी।
अब होता क्या है कि जब ये जातियां आगे बढ़ करके बोलती हैं तो इसका, इसका रिएक्शन भी होता है।
जी।
आप इस बात को समझिए। दरअसल जो परिणाम में दिखाई पड़ रहा है हरियाणा में कि जाट बहुत कुछ बोल रहे थे, तो बीजेपी ने ये पॉलिटिक्स 2014 से ही वहां पर शुरू किया, क्योंकि हरियाणा इकलौता ऐसा राज्य है जहां पर 33 साल तक जाट मुख्यमंत्री रहे।
हम्म जी।
तो अब आप समझ लीजिए कि जाटों को ऐसा लगता है कि बीजेपी ऐसी पार्टी है जो आई है और हमें हटा देती है। अब देखिए किसानों का मुद्दा हुआ, इसमें कोई शक नहीं कि जमीनें जाट के पास बहुत ज्यादा है, तो किसानों के मुद्दे में जिस तरीके से उनका पार्टिसिपेशन रहा, केंद्र सरकार को झुकना पड़ा, तीनों लॉज वापस लेने पड़े, लेकिन फिर से एमएसपी का मुद्दा आ गया। फिर पहलवानों के मुद्दे को हरियाणा के अस्मिता से जोड़ा गया। बीजेपी बार-बार कहती रही कि इसमें पॉलिटिक्स है, congress इसके पीछे है, दीपेंद्र Hudda का नाम आ रहा था। दरअसल आप इस तरह की पॉलिटिक्स को आप देखेंगे, आप कहीं भी चले जाइए, और यही, यही चीज बड़ा इंटरेस्टिंग है।
हम्म
कभी बिहार में लालू प्रसाद इस तरह का पॉलिटिक्स करते थे कि वो अगड़ा बनाम पिछड़ा करते थे, लेकिन जब लालू प्रसाद 15 साल तक सत्ता में रहे तो नीतीश कुमार आए और नीतीश कुमार ने ओबीसी में ही ईबीसी बना दिया, मतलब डोमिनेंट कास्ट यादव हो गई और यादव के खिलाफ तमाम जातियां पोलराइज होने लगी।
जी।
अब देखिए लगातार लालू प्रसाद सत्ता से बाहर हैं, सत्ता के मुहाने तक पहुंच करके भी बाहर हैं। पिछले 10 साल का इतिहास आप उत्तर प्रदेश का उठा करके देखिए, अखिलेश यादव के खिलाफ यादव एक डोमिनेंट जाति के रूप में आता है तो उसके खिलाफ कई सारी जातियां, छोटी-छोटी जातियां इकट्ठा हो जाती हैं और उनके खिलाफ वोट कर देती हैं।
जी।
10 साल से सत्ता से बाहर वो हैं।
ऐसे में सवाल ये उठता है कि जब आप हरियाणा गए और आपने ये देखा कि ठीक है जाट वोकल भी हैं, जाट पावरफुल भी हैं, पॉलिटिकली भी पावरफुल रहे हैं, 33 सालों तक सत्ता में रहे हैं, पर उनकी संख्या क्या है ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
बीजेपी ने बड़ा टैक्टिकली प्लानिंग की। बीजेपी ने मनोहर लाल खट्टर की जगह सबसे पहले नायब सिंह सैनी को लाया, तो एक आपने ओबीसी को बिठा दिया, तो ओबीसी को पहले ही आपने जीत लिया। दूसरा, एंटी जाट जहां पे ज्यादा पोलराइजेशन होता है, बीजेपी ने उसको टैप करने का प्रयास किया, बीजेपी वहां भी सफल रही। अब जाटों के बीच में भी वोट का डिवीजन कैसे हो गया, उसके लिए जेजेपी भी थी, इंडियन नेशनल लोकदल भी थी, तो कुछ ना कुछ वोट उन लोगों ने भी काट लिया, तो इनका वोट जो है वो प्रसाद टाइप से हो गया, कुछ इनको भी बट गया, कुछ उनको भी बट गया, और एक डोमिनेंट कास्ट के खिलाफ बाकी सारी जातियां, छोटी-छोटी जातियां जब इकट्ठा होती हैं तो परिणाम आपको इसी तरह का दिखाई पड़ता है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
और हरियाणा में यही पॉलिटिक्स बीजेपी साल 2014 से कर रही है।
हम्म।
बीजेपी को लगा कि मनोहर लाल खट्टर के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है, मनोहर लाल खट्टर को हटा दिया। बीजेपी को लगा कि कई विधायकों के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है, 30 नए विधायकों को टिकट दे दिया।
जी।
तो अब आप समझ लीजिए 30 नया टिकट देना, मुख्यमंत्री का चेहरा बदल देना, ओबीसी सीएम लाना, स्टेट प्रेसिडेंट ब्राह्मण लाना, मतलब ओबीसी और अपर कास्ट का कैसा कॉकटेल बनाना है जबरदस्त, ये वहां पर बीजेपी ने किया।
आप, आप जो कहने का प्रयास कर रहे हैं वो उसका अगर देखें मजमून तो ये है कि बीजेपी ने कोर्स करेक्शन अच्छे से किया, जो गलतियां हो रही थी, जिस बात को लेकर नाराजगी थी, एंटी इनकम्बेंसी थी, और नया जो जातिगत गणित साधना था उसको साधने के लिए सारे प्रयास बीजेपी की तरफ से अंतिम समय में तेजी से बदलाव किए गए, चाहे वो टिकट बंटवारे की बात हो, चाहे वो मुख्यमंत्री के बदलने की बात हो, चाहे वो तमाम अन्य नैरेटिव हो, चाहे वो वादों की बात हो, सबको मनाने का, सबको साथ लेने का प्रयास किया गया। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी हरियाणा को लेकर ट्वीट आया है। उन्होंने लिखा है, हरियाणा का हृदय से आभार, भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर स्पष्ट बहुमत देने के लिए मैं हरियाणा की जनशक्ति को नमन करता हूं। ये विकास और सुशासन की राजनीति की जीत है। मैं यहां के लोगों को विश्वास दिलाता हूं कि उनकी आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए हम कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे, ऐसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है। और कुछ देर में ऐसी संभावना है कि प्रधानमंत्री बीजेपी के केंद्रीय कार्यालय पहुंचेंगे और वहां अपने कार्यकर्ताओं को, देश को संबोधित करेंगे। रमेश जी, वापस आपके पास आ रहा हूं मैं। जैसा कि पंकज जी कह रहे थे कि बीजेपी ने जो भी चीज़ें उसके अगेंस्ट जा रही थी, चाहे वो मनोहर लाल खट्टर के खिलाफ नाराज़गी का विषय रहा हो या फिर जिस तरीके से नायब सिंह सैनी को उनको रिप्लेस किया और एक ओबीसी जो जातियां हैं उनको मैसेज देने का प्रयास किया, या फिर जो जाट डोमिनेंट दिख रहे थे तो एंटी जाट को कैसे इकट्ठा करना है वो विषय हो, कुमारी शैलजा वाला विषय हो, तो कोर्स करेक्शन बीजेपी ने तेजी से किया। और जो मैं बता रहा था कि भाई जो बड़ा विजिबल डिवाइड मुझे दिख रहा था जाट वर्सेस नॉन जाट का, वो फील्ड नजर आ रहा था। जाटों के बीच जा रहा था तो वहां सारे मुद्दे मुखर दिख रहे थे, नॉन जाट के बीच जा रहा था तो एक साइलेंट वोट दिख रहा था, लोग थोड़ा शांत थे, थोड़ी बहुत शिकायतें कर रहे थे पर वोट को लेकर बहुत खुल के बात नहीं कर रहे थे, तो बड़ा विजिबल दिख रहा था। कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, दो चीजें काम करती हैं।
हम्म।
एक वोट है जो 22% वोट है और एक वोट वो है जो 22% के अलावा है।
हम्म।
तो 22% के अलावा वोटों को अगर आप साधते हैं और उसमें से आप 60% वोट ले जाते हैं तो आपकी विक्ट्री कौन रोक सकता है?
जी।
यहां दरअसल congress में एक परसेप्शन क्रिएट हुआ कि भूपेंद्र सिंह Hudda जो इस समय congress की कमान संभाले हुए हैं, वो कहीं ना कहीं कुमारी शैलजा को दबाने में लगे हैं, यानी कि दलित को दबाने में लगे। और Hudda का जो सिस्टम है, Hudda का जो मैकेनिज्म है, वो केवल जाटों के फेवर में ही काम करेगा। तो कहीं ना कहीं वो जो लोकसभा वाली स्थिति थी, वो दलित वोट उनसे छटका और सबका टारगेट था, एक ही इन्हीं नहीं, सबका टारगेट था, इंडियन नेशनल लोकदल का टारगेट था। दलित वोट बैंक साधने के लिए उन्होंने मायावती के साथ गठबंधन किया। जननायक जनता पार्टी, जिनको पहले से ही जानकारी थी कि उनके साथ क्या होने वाला है, उन्होंने भी वोट बैंक को बढ़ाने के लिए, वोट बैंक congress का काटने के लिए उन्होंने आजाद समाज पार्टी से गठबंधन किया। तो दरअसल सारी सिचुएशन में यह था कि किसी भी तरह से जो congress को एक कथित तौर पे जो वोट ट्रांसफर होना था, वो वोट वहां पर ट्रांसफर ना हो, उसमें सेंध लगाई जाए। और इस सेंध का फायदा कोई इनेलो को नहीं हुआ, कोई जननायक जनता पार्टी को नहीं हुआ। इस सेंध का फायदा सीधे तौर पे अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं BJP को हुआ। और congress के जो पूरे चुनावी मैकेनिज्म था, जो उनका चुनावी सिस्टम था, वो पूरा भूपेंद्र सिंह Hudda पे केंद्रित था। और कुमारी शैलजा जिस प्रकार पांच छह दिन बैठ गई और उन्होंने किया नहीं और उसको लेकर चर्चाएं शुरू हो गई। और शायद आपको ध्यान होगा कि भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेताओं ने कहा बस कुमारी शैलजा आने वाली हैं, और इवन की मनोहर लाल जी का भी छोटा सा संबोधन आया कि कुछ भी संभव हो सकता है। उन्होंने सीधा नाम तो नहीं लिया, लेकिन छह सात दिन बाद जाकर के कुमारी शैलजा बोलती है कि वो तो तिरंगे के लिए काम करती हैं, यानी congress के झंडे के लिए काम करती हैं। उनकी शुरू की यात्रा से लेकर के अंतिम यात्रा congress के झंडे के साथ होगी। लेकिन चुनाव के दिन जो होते हैं उनमें एक एक दिन अपने आप में मायने रखता है कि कब क्या क्या पलट जाए। आप एक छोटी सी गलती करते हैं, आज का आईटी का सिस्टम है, आईटी का युग है, तुरंत चीजें वायरल हो जाती हैं। तो सबसे बड़ी बात है कि दलितों का जो वोट बैंक साधने की कोशिश की गई उसमें मुझे लगता है congress पूरी तरीके से फेल रही। वो कहीं ना कहीं जाटों के समर्थक पार्टी बन के रह गए, बाकी समाज के लोगों ने बहुत ज्यादा सहयोग नहीं किया और आज इस परिस्थिति में खड़े हैं। हाँ, लेकिन एक बात जरूर है कि आप इसको माने ना माने, देखिए पिछली सीटों से तो congress की सीटें बढ़ी हैं ये तो देखो ये सच है, स्वीकारना होगा।
जी।
और जहां तक भूपेंद्र सिंह Hudda बात कर रहे थे कि ये गड़बड़ है वो गड़बड़ है, देखिए जो जनता ने आपको वोट दे दिया आप स्वतः ही स्वीकार कीजिए अपनी अगली राजनीतिक। अभी तो चुनाव की संख्या भी बहुत सी बाकी है, अभी निगम के चुनाव होने हैं, तमाम और से चुनाव होंगे, कम से कम अपनी परिस्थिति ऐसी कीजिए कि ताकि लोग लोग समझे कि आप उनके हितैषी हैं। अगर आपने आज फिर आरोप प्रत्यारोप शुरू कर दिए तो लोग कहेंगे कि सच को स्वीकार करना congress को नहीं आता। या अगर आपको ध्यान होगा तो परसों ही मुख्यमंत्री ने जब पीसी की थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उन्होंने कहा था कि ये जो एग्जिट पोल के नतीजे आए हैं ना, इन नतीजों पे बहुत ज्यादा मत जाइए और ये तैयारी कीजिए कि कब congress ईवीएम को लेकर के सवाल खड़े करेगी और कहेगी कि ये सब मिली मिली भगत है और नतीजे उससे उलट ही होंगे। और हुआ ऐसा ही, सबकी सोच से परे हैं। हाँ, ये जरूर है कि ओबीसी समाज जो नायब सैनी के साथ खुल करके आया है, उसने कहीं ना कहीं ये दिखाया कि पहली बार सैनियों के पास सत्ता की बड़ी चाबी आई है तो उसको इतनी आसानी से जाने नहीं देना, या ओबीसी समाज के पास इतनी बड़ी सत्ता की चाबी आई है तो उसको जाने नहीं देना। ये जो संगठित होकर के वोट मिले, इसने एंटी इनकम्बेंसी को प्रो इनकम्बेंसी कर दिया और यही फायदा है कि आज भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत से आई है। और सबसे बड़ी बात है कि ये उम्मीद भारतीय जनता पार्टी को भी नहीं थी, नहीं तो आपको एक छोटा सा बात बताता हूँ, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने खुद चुनाव नहीं लड़ा। आप बताइए किसकी इच्छा नहीं होती कि वो विधायक बने?
जी।
और जब आपको लग रहा हो आपकी सरकार आने वाली हो, उनको भी ये जो नतीजे आए उनकी सोच से हटके थे। और जाहिर तौर पर पोलिंग के बाद जो उनके इंटरनल सर्वे चीजें काम करती है, उसने बताया कि जी आपकी तो बल्ले बल्ले है, और इसीलिए मुख्यमंत्री सामने आकर के बोले। तो ओवरऑल ये देखें कि अकेला जाट वोट लेने से हरियाणा में कुछ नहीं होने वाला है।
जी।
जाट प्लस दलित और प्लस पिछड़ा वर्ग की वोट अगर आपको मिलेगी तभी आप चंडीगढ़ में सचिवालय के अंदर फोर्थ फ्लोर के मुख्यमंत्री कमरे में बैठ सकते हैं, नहीं तो फिर आपको विधानसभा में एक नेता प्रतिपक्ष का कमरा मिल सकता है, उसके लिए भी आपको विधायकों की संख्या ज्यादा लानी पड़ेगी। ये परिस्थिति
उतनी संख्या तो मुझे लगता है आ गई है कि नेता प्रतिपक्ष वाला कमरा और वो पद तो
नहीं, नहीं, वो तो वो तो मिलेगा ही।
जी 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 बिल्कुल।
तो
कुछ किले भी ढह गए हैं इस चुनाव में अगर देखा जाए तो। देखिए आदमपुर जो कि लगातार लंबे समय से बिश्नोई परिवार जीतता आ रहा था, भव्य बिश्नोई वहां पर चुनाव हार गए। ऐलनाबाद से अभय चौटाला चुनाव हार गए। उचाना कला में देखिए तो ब्रजेंद्र सिंह जो है वो चुनाव हार गए। वहीं से दुष्यंत चौटाला का हार तो खैर तय मानी ही जा रही थी। कुछ सीटों का और बात करें तो तोशाम में भी बहुत बड़े मुकाबले, बहुत बड़े अंतर से नहीं जीती हैं अगर बात करें श्रुति चौधरी की। और इस तरीके से जो आरती राव हैं उनका मामला भी अटेली में बड़ा करीबी रहा है। तो जो बड़े नेता हैं वो कहीं ना कहीं इस चुनाव में फंसे नजर आ रहे थे, इतना आसान उनके लिए मामला था नहीं। और जैसा कि दिन में हम लोग जब बात कर रहे थे कि एग्जिट पोल्स के बारे में, तो हमारे साथ एक साथी विशेषज्ञ थे, उन्होंने एक बात बोली भी कि देखिए इतना जो करीबी चुनाव रहता है उसको समझ पाना उतना आसान रहता है नहीं।
नहीं देखिए, खास तौर पर अगर विधानसभा चुनाव की बात कहें और उसमें भी अगर ये जहां पे 90 सीटें हों और 90 सीटों में आप देखिए बीजेपी को 48 सीटें आती है और congress को 37 सीटें आती है, 11 सीट का फासला है।
हम्म।
और इन 11 सीटों के फासले में अगर आपका वोट का मार्जिन बहुत सारी सीटों पर 1000 होता है, 500 होता है, तो इसको एग्जैक्टली जज कर पाना बहुत मुश्किल काम होता है, ये आसान काम नहीं होता है, इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
हम्म। जी।
और दरअसल जब आप वोटर से बात करते हैं, आपने खुद कहा कि आप एक तबके के पास जाते थे तो वो इस तरीके से बात करते थे कि आपको लगता होगा कि यहाँ पर पूरा एंटी बीजेपी माहौल है।
हम्म।
अब होता भी क्या है कि कई सारी ऐसी जातियां हैं जो कि बहुत वोकल होती हैं, उनका वोट 4 होगा लेकिन बातचीत में ऐसे दिखेंगी जैसे वो 400 के बराबर है।
हम्म।
और दरअसल ऐसे वोटर्स के खिलाफ एंटी पोलराइजेशन भी गजब तरीके से होता है, इस बात को भी आप जान लीजिए।
बीस जो है सर्विस के पैसे तो बुक
तो जब इस तरह के वोटर्स के खिलाफ, क्योंकि ये लोग डोमिनेट करते हैं, पॉलिटिक्स डोमिनेट करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन डोमिनेट करते हैं, तो लंबे समय तक चूंकि सत्ता में रहते हैं तो इनके खिलाफ एक बड़ा वर्ग रहता है जो कि बहुत मुखर नहीं रहता।
तो दो हजार में रुपए बीस रुपए।
हम्म।
अब आपको याद कराएं, बिहार में लालू प्रसाद कहते थे कि, कि बक्सा से जिन निकलेगा। वो जिन क्या होता था? ऐसे लोग होते थे जो कि कहीं मुखर होकर के बोल ही नहीं पाते थे कि वो किसको वोट देंगे। और उस समय चूंकि पिछड़ों के हीरो के रूप में लालू प्रसाद जाने जाते थे, उनके पक्ष में वोट मिलता था। अब लालू प्रसाद लगता था ऐसे कि इनविंसिबल हो चुके हैं, उसी में नीतीश कुमार निकले। नीतीश कुमार ने क्या किया कि उनका जो जिन्न था उसको अपने पक्ष में कर लिया।
जी।
अब लालू प्रसाद की पार्टी 14% यादव, अब समझ लीजिए 14% यादव के विरोध में तमाम ये जान लीजिए 33 परसेंट से ज्यादा ईबीसी एकजुट होकर के वोट करने लगती है, जो कि बहुत आपको मुखर नहीं दिखेगा, सड़कों पर बहुत आक्रामक नहीं दिखेगा, एग्रेसिव नहीं दिखेगा।
जी।
अब वो वोट करने जब जाता है तो उसका वोटिंग पैटर्न बड़ा दूसरा होता है, और फिर जब रिजल्ट आता है तो आप हैरान होते हैं कि अरे सड़कों पर तो हमने कुछ और देखा था और दरअसल हुआ कुछ और। तो जो आप हरियाणा में कह रहे हैं, दरअसल यही बात होती है कि कई बार जो मजबूत जातियां होती हैं वो वोकल होती हैं, चौक पर, चौराहे पर, चाय की दुकान पर, पोस्टर्स पर, स्लोगन्स के जरिए वो बहुत तरह की बातें करती हैं, माहौल तो बनाती हैं। लेकिन बहुत सारी जातियां जो डोमिनेंट नहीं होती, जो डोमिनेट नहीं करती हैं, वो चुप रहती हैं, लेकिन पोलिंग बूथ पर वोट डाल करके वो अपने इरादे को जाहिर करती हैं। तो इसलिए ये जो परिणाम होता है वो निश्चित तौर पर एग्जैक्टली तभी पता चलता है कि दरअसल होगा क्या। अब देखिए 48 और 37, इसी में मान लीजिए कि 8 सीट पे अगर congress किसी तरीके से कुछ ही वोटों से जीत रही होती तो पूरा पासा बदल गया होता, दिखाई पड़ता कि congress सरकार बना रही है, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया।
हम्म।
पर एक बात मैं जरूर कहूंगा, चूंकि हरियाणा में इस बार बीजेपी को बहुत कमजोर आंका जा रहा था, बाहर से लोग बहुत कमजोर आंक रहे थे, दरअसल स्थिति बिल्कुल इसके उलट थी।
जी। हम्म।
बीजेपी की तमाम रणनीतियां कारगर साबित हुई और एक बार यह साबित फिर से हो गया कि आप किसी डोमिनेंट कास्ट के बदौलत आप सत्ता में नहीं आ सकते।
बिल्कुल।
इस भी ये बात तय हो गया।
बिल्कुल।
ये बात बिहार में भी लागू होता है, ये बात उत्तर प्रदेश में भी लागू होता है और ये बात तीसरी बार हरियाणा में भी लागू होता है कि भूपेंद्र सिंह Hudda के नेतृत्व में आप 2014 हारते हैं, 2019 हारते हैं और 2024 हारते हैं।
बिल्कुल।
आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका सोशल इंजीनियरिंग क्यों फेल हो रहा है। एक डोमिनेंट कास्ट के लीडर को लेकर के आप चलते हैं तो दलित में मैसेज जाता है कि अरे ये सत्ता में आ गया तो मेरी स्थिति तो बड़ी खराब हो जाएगी।
बिल्कुल। और बीजेपी ने लगातार प्रयास भी किया।
आपको या, और आपको आपको याद होगा 2019 में उत्तर प्रदेश में सपा और बसपा ने कॉम्बिनेशन किया, अलायंस किया और दोनों की क्या बुरी हार हुई, 15 सीटें जीत पाए।
जी।
जबकि दोनों का अगर आप अरिथमेटिकली देखिए तो अगर दोनों मिल जाएं तो बीजेपी की हालत खराब हो जाती। लेकिन बसपा के वोटरों को लगा कि अगर सपा को वोट कैसे दिया जा सकता है, ये लोग तो हमें ही तंग करते हैं, हमें ही परेशान करते हैं, हमें ही दिक्कत होगी। दरअसल मुझे एक चीज जो समझ में आती है वो ये है कि विपक्ष यानी कि congress और इंडिया गठबंधन लोकसभा चुनाव के दरमियान ये नैरेटिव सेट करने में कामयाब हो गई थी कि बीजेपी 400 पार लाएगी तो संविधान को बदल देगी, बाबा साहब अंबेडकर द्वारा जो संविधान लिखा गया है उसको बदल देगी, आरक्षण खत्म कर सकती है। तो दलित बीजेपी से नाराज दिख रहे थे।
और उसका इंपैक्ट पड़ा, उसका असर दिखा, बीजेपी 240 तक सिमट गई।
जी।
लेकिन उसके बाद बीजेपी के तरफ से जिस तरीके से एग्रेसिवली इस नैरेटिव को तोड़ने का प्रयास किया गया और साथ ही साथ Hudda और कुमारी शैलजा के बीच की जो केमिस्ट्री है वो लोगों को समझ में आने लगी कि शैलजा कैसे नाराज हैं, तो उसका भी असर इस चुनाव परिणाम में हमें साफ-साफ दिखाई पड़ा था।
बिल्कुल साफ दिखाई पड़ रहा है। एक बार हम अगर आप नतीजों की बात करें तो 48 में सैंतालीस सीटों पर बीजेपी जीत चुकी है और congress सैंतीस में से 36 सीटों पर जीत चुकी है, यानी कि एक एक सीट का मात्र गुंजाइश रह गई, उनका नतीजा भी कभी भी घोषित हो जाएगा। तो तस्वीर अब एकदम साफ है, हरियाणा में बीजेपी सरकार बनाने जा रही है। अगर आंकड़ों की बात करें तो बीजेपी को उनतालीस पॉइंट नौ चार फीसदी वोट मिले हैं, वहीं congress को उनतालीस पॉइंट जीरो नौ फीसदी, यानी कि पॉइंट आठ पाँच फीसदी का ही अंतर है दोनों ही पार्टियों में। तो अंतर बहुत बड़ा नहीं है, मगर जब सीटों की बात होती है तो पॉइंट आठ पाँच के बदौलत बीजेपी आप देखिए congress से 11 सीटें आगे है और सरकार बनाने जा रही है। रमेश जी, आप देखिए सरकार तो साफ हो गई, बीजेपी के बनने जा रही है। मैं आपसे समझना चाहता हूं, क्योंकि आप हरियाणा को करीब से देखते समझते हैं, बीजेपी का आप शुरुआती एजेंडा हरियाणा में क्या रहने वाला है? लोगों की सबसे पहली जो अपेक्षाएं होंगी वो हरियाणा में बीजेपी से क्या होगी और किस मोड में बीजेपी आगे बढ़ेगी?
देखिए, मैंने बीजेपी का जो 10 साल का शासन हरियाणा में देखा है, बीजेपी अपने वादों को अधिकतर जो पूरा करती है, वो ऐसा नहीं है कि सरकार बनाते एक झटके में सब चीजें लागू कर देगी।
हम्म,
सबसे पहला जो उनका पाँच सौ रुपए में सिलेंडर देने का जो एक वादा है, उसको पहले वो एग्जीक्यूट कर, कर चुकी थी, लेकिन वो उसका फायदा सीधे तौर पर आम लोगों को नहीं मिल पाया।
हम्म, हम्म,
और उसमें ये था कि आप ऑनलाइन पोर्टल पे अपनी डिटेल्स डालिए। हमारे यहाँ ना, अ, मैं एक छोटी सी जानकारी दूं आपको, हमारे यहाँ एक सिस्टम चलता है जिसको बोलते हैं परिवार पहचान पत्र।
जी।
ये परिवार पहचान पत्र
जी। बड़ा चर्चा का विषय रहा।
जी, परिवार पहचान पत्र जो है वो कई चीजें डिस्क्राइब करता है। मान लीजिए आपकी फैमिली में किसकी कितनी इनकम है, किस कितनी एज है, उसका अकाउंट नंबर क्या है और किसी सरकार की स्कीम में क्या आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, अगर उसका लाभ मिलता तो सीधे आपके अकाउंट में चीजें दी जाएंगी। तो इन्होंने जो मनोहर लाल जी थे, उन्होंने एक मैकेनिज्म तैयार किया था कि जो एक लाख अस्सी हजार रुपए से जिसकी आमदनी कम होगी, यानी कि अगर वेतन लेने वाला कर्मचारी या जो भी कोई होगा, अगर उसकी तनख्वाह पंद्रह हजार रुपए से नीचे है और या पंद्रह हजार रुपए तक भी है, तो वो हरियाणा सरकार में वो बीपीएल का पात्र होगा।
जी। हम्म, जी।
ये उन्होंने एक रियल टाइम डाटा मैकेनिज्म के लिए पीपीपी आईडी करके बनाया था।
हम्म,
तो उसी के तहत ये सरकार ने कहा कि आप अपना उसमें गैस का डिटेल डालिए और हम आपको पांच सौ रुपए का जो आपको सिलेंडर पर पड़ रहा है उससे जो एक्स्ट्रा कॉस्ट है वो सरकार आपको ऑनलाइन देगी। और दूसरी चीज यही कि जैसे आप बीपीएल में शामिल हो जाते हैं तो आपको राशन और तमाम जो सरकार की तरफ से सुविधाएं हैं वो भी मिलनी शुरू हो जाती है।
जी।
तो ये सब चीजें भी कुछ ज्यादा काम किया। और इसके अलावा जो मुझे लगता है कि जो उन्होंने घोषणाएं की हैं और भी चीजों को लेकर के, वो चीजें प्रभावी होंगी। लेकिन सबसे ज्यादा हरियाणा में बुजुर्ग जो है वो नजर रखता है सरकारों पर कि आखिर उसको पेंशन कितनी बढ़ के मिलेगी, क्योंकि पेंशन का आपने देखा होगा Hudda ने, Hudda साहब ने कहा कि मैं 6000 करूंगा, दुष्यंत चौटाला ने कहा कि मैं और भी ज्यादा करूंगा, तो लालच सभी ने दिया।
हम्म जी। हम्म।
लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी जीत गई है तो सबकी यही आश होगी कि जो 3000 पेंशन मिल रही है उसमें कितने की बढ़ोतरी होगी। और महिलाओं को सबसे बड़ी बात है, महिलाओं को जो 2100 रुपए देने की बात की है BJP ने जी, अब ये है कि उसको एग्जीक्यूट कैसे करती है, क्योंकि महिलाएं तो कहेंगी जी हमने दिल खोल करके आपको वोट दिया, आपको आशीर्वाद दिया, अब पैसे कब हमारे खाते में आएंगे।
जी। इक्कीस सौ रुपये देने का वादा किया है। हाँ। हम्म।
तो सरकार के पास सारा मैकेनिज्म है, सरकार को दोबारा कोई डाटा लेने की जरूरत नहीं है, परिवार पहचान पत्र ऑलरेडी है, लोग रजिस्टर्ड है उसके अंदर, तो सरकार आप देखते हैं कि उनको चीजें कब पूरा करती है।
हम्म।
एक आप चर्चा कर रहे थे किले जो ढह गए, देखिए इसको आप ये देखिए कि जैसे अभी सर बता रहे थे कि यादवों की बिहार उहार में बहुत चलती, तो देखिए हरियाणा में भी यादव बहुत है।
हम्म। हम्म।
आप गुड़गांव से लेकर के और ये महेंद्रगढ़ और ये इलाका, यहाँ पर यादव सीधे नहीं बोलते उनको, यहाँ पे उनको राव बोला जाता है, राव मीन्स यादव।
अहिरवाल क्षेत्र में जी। हम्म। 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 हम्म।
तो जैसे आरती राव चुनाव लड़ रही लड़ी और जीत गई है, तो वो भी बेसिकली वो यादव ही हैं, और जो केंद्रीय मंत्री हैं वो भी यादव ही हैं, तो ये, लेकिन उनको यहाँ पे डिस्क्राइब किया जाता है कि वो राव हैं।
जी जी। हम्म।
तो <coughs> BJP ने वाकई देखिए उनके किले में उनके जरिए सेंध लगाई और बहुत ज्यादा, थोड़ा बहुत ही congress कामयाब हो पाई, बहुत ज्यादा कामयाब नहीं हो पाई। लेकिन जो भजन लाल की विरासत थी, जो भजन लाल हर बार ये मैसेज देते थे कि भी हमने अपने आदमपुर के लिए, हिसार के लिए, बिश्नोइयों के लिए बहुत काम किया, वो जो मौका चूक गया इस बार, तो मुझे लगता है कि वो एक बड़ा चिंताजनक विषय है।
जी, उसको बड़ा डेंट लगा है। हम्म। हम्म।
यानी कि क्या भजन लाल की वो विरासत धीरे धीरे खात्मे की ओर जा रही है?
जी।
क्योंकि अगर बंसीलाल की विरासत की बात की जाए तो बंसीलाल की विरासत को तो कहीं ना कहीं किरण चौधरी ने अपनी बेटी को चुनाव लड़ावा के बचा लिया।
बचा लिया है। जी।
तो विरासतों में तो इस बार सबसे अलग खेल रहा। और सबसे बड़ी बात है कि नायब सैनी, अब इसमें कोई दो राय नहीं है, पहले भी अमित शाह साफ कर चुके हैं, बड़े धर्मेंद्र प्रधान भी साफ कर चुके हैं कि उन्होंने नायब सैनी के चेहरे पे ही चुनाव लड़ा, मुख्यमंत्री की सेकंड ऑप्शन कोई नहीं है, जबकि अनिल विज कह चुके हैं कि वो मुख्यमंत्री का दावा पेश करेंगे।
हम्म। जी, दावा ठोक चुके हैं वो। हम्म।
ठीक है जी। अगर और, और जहां तक आप बात कर रहे थे, मुझे लगता है, मेरा व्यक्तिगत मानना है, हो सकता है कि मैं गलत हूं सही हूं, मुझे लगता है कि अगर congress को लगता था कि दलित वाली ही गेम है तो खेल लेना चाहिए था उनको भी, बोलते कुमारी शैलजा अगली मुख्यमंत्री होंगी, भाई दलितों को भी तो लगता ना कि शेड्यूल कास्ट को लगता कि भाई हमारी तो सीएम बन सकती है।
हम्म। हम्म। जी। अब ये तो मंथन का विषय है, मुझे लगता है congress के जब शीर्ष नेतृत्व बैठेगा तो वो इन बातों पे मंथन करेगा कि कहाँ चूक हो गई, क्या कुमारी शैलजा को डिक्लेयर कर देना चाहिए था।
भाई सौरभ जी, सौरभ जी, अगर, अगर ओबीसी के पीछे नायब सैनी के पास इतना बड़ा वोट बैंक आ सकता है तो शेड्यूल कास्ट के पीछे क्या पता कुमारी शैलजा ही कुछ खेल लेती।
जी
लगभग जब कुमारी शैलजा को पता लग गया कि वो चुनाव नहीं लड़ रही,
जी। अब खेलने का एक प्रयास तो congress की तरफ से किया गया कि अशोक तंवर को आखिरी दिन एकदम चुनाव वोट देने के पहले चुनाव प्रचार के आखिरी दिन शामिल कर लिया गया congress पार्टी में, तो उनको लगा कि ये मैसेज देने में कामयाब रहेंगे, मगर अंतिम दिन तक मुझे लगता है शायद देर हो गई, वो मैसेज पहुंच नहीं पाया लोगों तक।
वो बहुत देर हो चुकी।
जबकि कुमारी शैलजा वाला जो पूरा एपिसोड है वो लंबे समय से लगातार चलता आ रहा था और फील्ड पर भी नजर नहीं आ रही थी, तो बीजेपी कहीं ना कहीं उस नैरेटिव को पहुंचाने में कामयाब रही और जो दलितों की नाराजगी का फैक्टर चल रहा था लोकसभा चुनाव से, कहीं ना कहीं उसकी काट कुमारी शैलजा के रूप में बीजेपी ने ढूंढ ली थी।
जी, जी।
अब बाकी तो नतीजे सामने सबके आ ही चुके हैं, 48 सीटों पर बीजेपी आगे है, congress 37 सीटों पर और इनेलो गठबंधन 2, अन्य खाते में 3।
अब तो अब तो सौरभ जी, अब, अब चर्चाएं ये होंगी कि किसका मंत्रिमंडल में कौन सा नंबर लगेगा। अब कल अगर कल या परसों जब भी विधायक दल की इनकी बैठक होती है तो उसके बाद आप देखना तमाम वीडियो में रहेगा कि किस जाति के किसको कौन सा मंत्री बनाया जा सकता है और क्या चीजें कैसी होंगी।
जी। जी। जी।
अब उन पे चर्चाएं रहेंगी, लेकिन मैं समझता हूं कि congress को अभी भी मंथन करने की जरूरत है।
हम्म।
उनको देखना चाहिए कि आखिर वो सत्ता से बाहर धीरे-धीरे क्यों होते जा रहे हैं। एक चीज और है कि भूपेंद्र सिंह Hudda जो जाट के सहारे, जाट समुदाय के सहारे अपनी राजनीति को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे, उस पे कहीं ना कहीं एक्सक्लेमेटरी निशान लग गया है।
हम्म। हम्म।
उनको भी चिंतन मंथन और इस बारे में विचार करने की जरूरत है कि ऐसे तो आगे नहीं चला जा सकता। और मुझे लगता है शायद congress सोचे, लेकिन जब पार्टियां कमजोर होती हैं तो उसमें अनुशासन बहुत कम होता है।
जी।
और अगर मैं कहता हूं इसको दूसरे फैक्टर में लीजिए, अगर मान लीजिए 50 सीटें अगर भूपेंद्र सिंह Hudda की आ गई होती तो यहाँ पे ये चर्चा नहीं चलती कि congress सरकार बनाएगी, यहाँ पे ये चर्चा चल रही होती कि कुमारी शैलजा कहती कि भाई हमारे इतने मंत्री बनाओगे तो समर्थन देंगे, नहीं तो हम तो छोड़ के जा रहे हैं।
हम्म।
ये सब भी होता, लेकिन खैर वो उनके पास वक्त ही नहीं आया तो वो क्या कर सकते।
जी बिल्कुल, वो स्थिति अब तो हो, हो नहीं पाई है। रमेश जी आप हमारे साथ जुड़े, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने तमाम जानकारी दी।
शुक्रिया।
पंकज जी, आपसे मैं जाते जाते ये समझना चाहूँगा कि congress का जिस तरीके से परफॉर्मेंस रहा इस पूरे मसले को देखें, अगर जम्मू कश्मीर बात करें तो वहाँ भी बड़ी पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस है और उनका प्रदर्शन बेहतर रहा, इसलिए वो सरकार बनाने जा रहे हैं। हरियाणा में कहीं ना कहीं congress के पास एक मौका था पर वो चूक गए हैं। ऐसे में congress को लेकर सोशल मीडिया पर भी तमाम सवाल खड़े होने लगे हैं। जैसे कि मैं यूपी के परिप्रेक्ष्य में देख रहा था तो तमाम लोग बोले कि जो उपचुनाव हैं 10 सीटें, उसमें एक भी सीट congress को मत दीजिएगा। इस तरह के मैंने पोस्ट देखे समाजवादी पार्टी से जुड़े लोगों के या उनके समर्थक लोगों के।
इसी तरीके से मैंने बिहार के परिप्रेक्ष्य में देखा, लोग पिछला विधानसभा चुनाव याद दिला रहे थे कि आपने बिहार में जो गठबंधन था congress पार्टी का और आरजेडी का, उसमें congress पार्टी को मजे की सीटें दे दी थी और उनका परफॉर्मेंस, उनका स्ट्राइक रेट इतना अच्छा नहीं रहा था। नहीं पिछली बार ही आरजेडी ने वहां सरकार अपने दम पे बना ली होती, तो आगे को लेकर वहां भी सचेत किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं क्या आपको लगता है कि congress की जो परफॉर्मेंस रही है उससे उनकी बार्गेनिंग पावर आने वाले समय में कम हो रही है?
देखिए, इसमें क्या शक है, एक दो चीज तो बहुत इंपॉर्टेंट है जो इस चुनाव परिणाम के बाद बहुत साफ नजर आता है और दिखाई पड़ता है। जैसे प्रधानमंत्री मोदी का ग्राफ गिर रहा था और rahul gandhi का ग्राफ बढ़ रहा था।
हम्म।
एक, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी ने इतना बड़ा स्टैंडर्ड सेट कर दिया था कि 2014 में अपने दम पर सत्ता में आना, 2019 में अपने दम पर सत्ता में आना, लेकिन 2024 में अलायंस में सरकार बनाना, तो इसलिए ये कहा जाने लगा था कि उनकी लोकप्रियता कम हुई है।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन rahul gandhi जो कि 14 में परफॉर्मेंस, 19 में भी एलओपी नहीं बन पाए थे, 2024 में वो एलओपी बन पाए।
हम्म।
तो ये कहा जा रहा था कि rahul gandhi बड़े पॉपुलर हो रहे हैं।
हम्म।
पर हरियाणा की इस हार ने congress के ग्राफ को जो कि ऊपर जा रहा था वो कहीं ना कहीं उसको रोक दिया है।
हम्म।
अब निश्चित तौर पर एक बड़ा सवाल ये उठेगा कि तीसरी बार भी आप बीजेपी को नहीं हरा पाए हरियाणा में, जबकि जीत और हार का फर्क 1% से भी कम वोटों का है, लेकिन जीत और हार ही मैटर करता है।
हम्म। कम है। हम्म।
ये बाद में एनालिसिस में आता है कितना परसेंट वोट कम आया, ज्यादा आया।
बिल्कुल।
अब बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि इस वजह से बिहार में भी, झारखंड में भी, उत्तर प्रदेश में भी जो congress के घटक दल हैं वो कहेंगे कि आप कम सीटों पर चुनाव लड़िए, वो डोमिनेट करेंगे।
हम्म।
ऐसे अगर यहां congress जीती होती और जम्मू कश्मीर में भी congress एनसी की मदद से सरकार बना रही है, तो congress कहती कि देखिए अब हमारे पक्ष में माहौल बन रहा है, अगर आप हमारे, हमें हमारे मन माफिक सीट नहीं देंगे तो ये ठीक नहीं होगा।
हम्म।
दरअसल घटक दलों के बीच का जो पॉलिटिक्स होता है उसमें congress का अपर एज होता है, लेकिन अब वो अपर एज नहीं होगा।
हम्म।
congress किसी तरीके से घटक दलों के साथ चलना चाहेगी, गठबंधन बरकरार रखना चाहेगी, लेकिन congress फायदे में नहीं दिखेगी।
हम्म।
congress को कंप्रोमाइज करना पड़ेगा और यही बड़ा फर्क होता है कि एक जीत और हार आपके लिए क्या कुछ कर देता है।
जी।
अब जम्मू कश्मीर में सरकार बनी है तो एनसी भी वहां 41 से ज्यादा सीटें जीती है, तो congress का कंट्रीब्यूशन वहां कोई बहुत बड़ा तो है नहीं, लेकिन जहां हरियाणा में congress को जीतना चाहिए था वहां congress हार गई।
हम्म। हम्म। जी।
इसलिए महाराष्ट्र में भी यह कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। महाराष्ट्र में भी जो इनके घटक दल हैं वो कहेंगे कि नहीं, congress को कम सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए। झारखंड में भी हेमंत सोरेन कह सकते हैं कि congress को कम सीट पर चुनाव लड़ना चाहिए क्योंकि congress को ज्यादा सीट देने से नुकसान हो सकता है और congress को ये सब एक्सेप्ट करना पड़ेगा।
हम्म। जी।
तो दरअसल इसीलिए कहा जाता है कि पॉलिटिक्स में समय, काल और परिस्थिति, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, इंपॉर्टेंट होता है।
हम्म।
अगर इसके हिसाब से आप एक्ट करते हैं तो विजयी होते हैं, अगर इसके हिसाब से आप एक्ट नहीं करते तो निश्चित तौर पर आपका नुकसान होता है।
हम्म।
अब देख लीजिए, बिहार में लोकसभा चुनाव परिणाम के दिन ही ये अनाउंस कर दिया गया कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में हम चुनाव लड़ेंगे 2025 का, जबकि यही BJP कहती थी कि 2025 आते आते BJP ड्राइविंग सीट पर होगी।
जी। हम्म। जी।
तो आप समझिए कि आपको नीतीश कुमार की मदद की जरूरत केंद्र में पड़ी तो आपने वहीं से अनाउंस कर दिया कि नीतीश के नेतृत्व में हम चुनाव लड़ेंगे।
हम्म।
अब सवाल उठता है कि आप हरियाणा हार गए तो आप कैसे कहेंगे कि हमें उत्तर प्रदेश में सीट दीजिए?
हम्म।
उत्तर प्रदेश में तो आपकी हालत वैसे भी पतली है, बिहार में स्थिति आपकी वैसे भी खराब है, झारखंड में आपकी स्थिति थोड़ी बेहतर है, लेकिन वहां हेमंत सोरेन कहेंगे कि नहीं, आप, आप अभी हरियाणा हारे हैं।
जी।
इसलिए मुझे लगता है इसका असर जरूर आने वाले चुनाव में अलग-अलग राज्यों में आपको होता हुआ दिखाई पड़ेगा।
बिल्कुल। और जाते जाते एक आंकड़ा आपको और बता दें, आम आदमी पार्टी जिनका गठबंधन congress पार्टी से होते होते रह गया, उसको मिले हैं एक पॉइंट सात नौ प्रतिशत वोट और जीरो पॉइंट आठ पाँच प्रतिशत वोट कम पाकर congress हरियाणा में सरकार नहीं बना पाई है। तो इस पर भी विश्लेषण होता रहेगा कि क्या फैक्टर्स रहे, congress बैठ के मंथन करेगी। बाकी हमारा भी काम है विश्लेषण करना, आप तक जानकारियां पहुंचाना, बारीकियां पहुंचाना, वो हम करते रहते हैं। बाकी हरियाणा के नतीजे अब साफ हो चुके हैं। अड़तालीस सीटों पर BJP जीत चुकी है, सैंतीस सीटों पर congress जीत चुकी है, दो इनेलो गठबंधन के खाते में है, अन्य के खाते में तीन। और हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी लगातार तीसरी बार इतिहास रचते हुए सरकार बनाने जा रही है। नायब सिंह सैनी ही मुख्यमंत्री होंगे, ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं और माना जा रहा है कि बारह तारीख को, बारह अक्टूबर को दशहरे के दिन वो शपथ ले सकते हैं एक बार फिर से मुख्यमंत्री पद की। अब आगे BJP का क्या रोड मैप रहता है, इस पूरे हरियाणा में जो जीत मिली है उसके बाद जनता के लिए वो क्या कुछ करते हैं, इस पर हमारी नज़र बनी रहेगी। और बाकी जो अपडेट्स आ रहे हैं चुनाव से जुड़े आप तक हम पहुंचा ही रहे हैं, यूं ही पहुंचाते रहेंगे। आप देखते रहिए टीवी नाइन डिजिटल। शुक्रिया।